Hey there, welcome to the series of Tamil Nadu Board History. This lesson is presented by me, Kanchan Pandey, और हम पढ़ रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की history. सो क्लास ट्वेल्थ में आज का जो आपका चैप्टर है it is about the reformation and counter reformation. Okay, तो इस चैप्टर को हम डिटेल में पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फो है जो भी लोग नए हैं इस चैनल पे उनके लिए। स्टडी for civil services के देखिए दो ग्रुप्स हैं, ठीक है, एक पेड ग्रुप है और दूसरा फ्री स्टडी मटेरियल ग्रुप है। तो जो फ्री स्टडी मटेरियल ग्रुप है उसका, उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है आप यहाँ से देख सकते हैं। इन एग्ज़ाम्स के स्टडी मटेरियल आपको मिल सकते हैं। और अगर आप लोग U P P S C, M P P S C, B P S C जैसे एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इसके लिए प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए जो स्टडी मटेरियल है वो मौजूद है हमारे पेड ग्रुप में, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो ये सारे चैप्टर्स हैं ट्वेल्थ क्लास के जो हमें कंप्लीट करने हैं। आज हम पढ़ेंगे रिफॉर्मेशन एंड उसके बाद हम पढ़ेंगे काउंटर रिफॉर्मेशन। तो अगर ये आपको लेसन पसंद आए then please hit the like button. देखिए लाइक करना बहुत ज़रूरी है, it motivates us. Okay, please hit the like button and also ये जो वीडियोस हैं अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ शेयर करें। तो चैप्टर को पढ़ने के बाद आप ये समझ पाएंगे कि जो रिफॉर्मेशन हुआ था उसके क्या कारण थे। जैसे हमने यूरोप में देखा था कि जो रिनेसांस आया था इटली में इम्पॉर्टेंटली, तो उसके क्या कारण थे। ऐसे ही हम देखेंगे कि रिफॉर्मेशन जो हुआ उसके क्या कारण थे और इसके लिए जो भी ग्रेट लीडर्स रहे हैं जैसे मार्टिन लूथर, उलरिच ज्विंगली, इन सब का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, जॉन कैल्विन, और उसके बाद काउंटर रिफॉर्मेशन क्यों आया और ये सारे जो रिफॉर्मेशन हुआ, काउंटर रिफॉर्मेशन हुआ, इन सब के रिजल्ट क्या रहे। ठीक है, तो इस चैप्टर में ये सारी चीज़ें हम डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, इन क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं और उसके बाद आंसर्स को डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद आप चैप्टर के दौरान प्लीज़, um, अटेंशन पे कीजिएगा और इनके आंसर्स को फाइंड करने की कोशिश कीजिएगा। जहाँ भी अभी मैं जैसे morning star of the reformation ऐसे जो टॉपिक्स बोलूँगी वहाँ पे आप थोड़ा अटेंशन पे करेंगे और आपको जो आंसर है वो अपने आप पता चल जाएगा। तो you will be know to answer all these question by yourself only. Okay, तो पहला सवाल है कि which among the following was not a reason for the reformation. अभी हम पढ़ेंगे रीज़न रिफॉर्मेशन के, तो पूछा गया है कि इनमें से कौन सा रिफॉर्मेशन का रीज़न नहीं है। ठीक है, पहला है the spirit of inquiry created by the Renaissance, B emergence of nation states in Europe, C the geographical discoveries, D the luxurious life led by the pope and the clergy. ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है कि मॉर्निंग स्टार ऑफ रिफॉर्मेशन किसको कहा गया है? ये इंपॉर्टेंट है, देखिए रिफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है और इसके लिए एक आ, किसी को बहुत बड़ा टाइटल दिया है मॉर्निंग स्टार ऑफ रिफॉर्मेशन, तो ये किसको दिया है आप देखो। ऑप्शन ए आपको दिया है इरास्मस, बी है मार्टिन लूथर, सी है जॉन हस एंड डी है John Wycliffe. Now fill in the blanks में आपसे पूछा गया है the Society of Jesus was found by, तो सोसाइटी ऑफ जीसस जो है वो किसने फाउंड करी थी, आपको नाम बताना है, हम देखेंगे अभी। नेक्स्ट है जेनेवा की जो यूनिवर्सिटी है जेनेवा की, उसके भी फाउंडर का नाम पूछा गया है। मैच द फॉलोइंग में आपको देखिए राइट साइड में प्लेसेस के नाम दिए हैं और लेफ्ट साइड में कुछ लोगों के नाम दिए हैं, तो ये एक दूसरे से किससे रिलेटेड हैं आपको इन्हें मैच करना है। पहला दिया है Martin Luther, Ulrich Zwingli, John Calvin, Ignatius Loyola, John Wycliffe. Next यहाँ पे अब लिखा है France, Spain, Germany, England, Switzerland. Okay, आपको इन्हें मैच करना है। अब यहाँ पे आपके पास चार स्टेटमेंट्स हैं, इनमें से सिर्फ एक स्टेटमेंट बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है, तो इस करेक्ट स्टेटमेंट को आपको पहचानना है। ए है the Counter Reformation was launched by the Protestants. B है आ, मतलब जो ए है उसका मतलब ये है कि काउंटर रिफॉर्मेशन जब हम पढ़ेंगे तो आप देखना कि इसको लॉन्च किसने किया है। यहाँ पे तो लिखा है कि प्रोटेस्टेंट्स ने लॉन्च किया है, ठीक है। बी है the for the follower of Ignatius Loyola contributed for the spread of education. Okay, तो इग्नेशियस इग्नेशियस लोयोला के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने एजुकेशन को और ज़्यादा स्प्रेड करने में काम किया था या नहीं, आपको ये देखना है। फिर सी है the Trent Council was convened by Henry eight. तो ट्रेंट काउंसिल को किसने कन्वेंट किया था ये आप पढ़ेंगे। डी है during the Counter Reformation an index consisting of the list of good books was issued by the church. तो काउंटर रिफॉर्मेशन के दौरान क्या कोई एक ऐसी जो लिस्ट है गुड बुक्स की वो इश्यू करवाई गई थी चर्च के द्वारा, ये सारा कुछ हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। फिर ट्रू और फॉल्स में आपका पहला सवाल पूछा गया है किंग हेनरी एट के बारे में ही कि किंग हेनरी एट जो हैं इंग्लैंड के, ही initially supported Martin Luther and opposed the pope, is this true? Next है Anglican Church became really Protestant in the reign of Edward. तो एंग्लिकन चर्च के बारे में बोला गया है कि ये प्रोटेस्टेंट बन गए थे इन द रेन ऑफ जब एडवर्ड का शासन चल रहा था, ठीक है। तो ये सारा ट्रू और फॉल्स आपको बताना है। तो चलिए ये सारे क्वेश्चंस के आंसर जानने के लिए हमारे चैप्टर को पढ़ते हैं। This is a very interesting chapter.
देखिए, ये जो टर्म रिफॉर्मेशन है ये एक रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट से को दर्शाता है, ठीक है। जैसे रिनेसांस जो है उसका वैसे मतलब होता है पुनर्जन्म, बट रिनेसांस वहाँ पे क्या था, जो यूरोप में जो डिफरेंट फील्ड में चेंजेस आए हुए थे, ठीक है, बिल्कुल कट आउट हो गया था, जो भी पास में चीज़ें चलती थी उनसे बिल्कुल नई चीज़ें आई थी, तो उसको रिनेसांस कहा गया था। अब यहाँ पे रिफॉर्मेशन रिफ़र करता है जो भी रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स रहे हैं यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी में, उससे रिलेटेड, ठीक है। There was a big protest against the Christian church in different parts of Europe. अब ये जो प्रोटेस्ट है ये किसके खिलाफ हो रहा था? चर्च के खिलाफ हो रहा था, जो क्रिश्चियन चर्च थी यूरोप में उसके खिलाफ। And ultimately it resulted in emergence of Protestant Christian religion. अब ये प्रोटेस्ट करते करते एक प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन रिलीजन जो है उसका इमरजेंस हो गया था। ये जो ग्रे ये जो मूवमेंट चला था, ये जो रिलीज रिलीजन है, क्रिश्चियन रिलीजन चला आ रहा था, उसमें चेंज चाहता था, ठीक है। ये एक, एक नया एरा चाहता था रिलीजियस कल्चर का। तो ये जो रिफॉर्मेशन है ये स्टार्ट कहाँ से हुआ? ये स्टार्ट हुआ था, देखिए यूरोप में हुआ था, लेकिन यूरोप में कहाँ से स्टार्ट हुआ था? जर्मनी से स्टार्ट हुआ था और बाद में अदर जो कंट्रीज़ हैं वहाँ तक ये स्प्रेड हुआ था। अब रिफॉर्मेशन के क्या कारण रहे थे? पहला कारण देखते हैं। तो क्रिश्चियन चर्च जो है वो पहले जो पोप होते थे उनके अंडर रहती थी, ठीक है, और जितने भी लोग हैं अदर जो पोप नहीं है, अदर प्रजा जो है वो उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती थी। लेकिन मिडिल एजेस में क्या हुआ, ये एक फ्यूडल इंस्टीट्यूशन बन गया, ठीक है, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा चर्च के नाम पे लैंड्स, वेल्थ, इन सब का को एक्वायर करने लगे पोप। इसीलिए इसको फ्यूडल इंस्टीट्यूशन कहा है, यानी कि जो जागीरदारी है वो स्टार्ट हो गई थी इन पोप्स की, ठीक है। The popes enjoyed great political influence, इनका बहुत अच्छा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी होता था और ये पॉलिटिकल अफेयर्स में भी इंटरफेयर किया करते थे। और इस वजह से क्या हुआ, इनका ध्यान यही पॉलिटिकल चीज़ों में चले गया और इनकी जो स्पिरिचुअल ड्यूटीज़, जो एक्चुअल इनकी ड्यूटीज़ थी, उसमें ये उसको ये नेगलेक्ट करने लगे, ठीक है। और बहुत ही जल्द इन्होंने एक लग्जूरियस लाइफ जो है उस तरीके की जीना शुरू कर दिया, जबकि ये क्या थे, पोप थे चर्च के। पोप मीन्स जो पादरीज होते हैं, ठीक है, द फादर कहते हैं जिनको। The popes like Alexander six, Julius two, Leo ten, who lived in 15th and 16th centuries with their activities undermined the respect and prestige of the church. तो इस तरह के जो ये पोप्स थे, इनकी वजह से जो रिस्पेक्ट और प्रेस्टीज मिलती थी चर्च को वो ख़त्म हो चुकी थी, ठीक है, ड्यू टू देयर बिहेवियर। तो ये तो था पहला कारण इस रिफॉर्मेशन का। दूसरा कारण क्या था? रिनेसांस, ठीक है, जो लोगों में स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी जो है वो जागृत हुई थी, तभी तो ये रिफॉर्मेशन, जब तभी तो लोगों ने मूवमेंट स्टार्ट किया ना। They begin to read the Bible. अब उन्होंने पहले ये लोग क्या करते थे, जो भी पोप्स उनको चीज़ें कहते थे ये उसको ही मानते थे, खुद से कुछ भी लॉजिक अपना नहीं लगाते थे, ना किसी चीज़ को पढ़ने की कोशिश किया करते थे। अब जब से स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी जागी है लोगों में, उन्होंने क्या किया, बाइबल को रीड करना शुरू कर दिया और एक्चुअली उनको अब पता चला कि बाइबल में क्या कहा गया है और ये जो पोप हैं ये अपने फ़ायदे के लिए क्या चेंज करके बोला बोला करते हैं कि नहीं ये चीज़ बाइबल में लिखी है और आपको ये चीज़ करनी है। तो एक्चुअली लोगों को अब नॉलेज हो रही थी बाइबल की, ठीक है। In the years preceding the Reformation, many writers condemned luxurious and superstitious practices prevalent in the church. और इस रिफॉर्मेशन से पहले जो राइटर्स हैं उन्होंने बहुत अहम भूमिका निभाई थी, उन्होंने बहुत सारी किताबें ऐसी लिखी थी। देयर वर मैनी राइटर्स जिन्होंने इन पोप्स की जो लग्जूरियस लाइफ है उसका खुलासा करा था लोगों में कि ये एक्चुअली इनका क्या काम है और ये किन चीज़ों में आजकल पड़े हुए हैं, ठीक है, क्या चीज़ें ये करते हैं। तो इससे लोगों की थोड़ी आँख खुली थी। अब हम ऐसे राइटर्स के बारे में भी पढ़ेंगे। जॉन वाइक्लिफ, ये इंग्लैंड से थे। इन्होंने पोप की जो अथॉरिटी है उसको क्रिटिसाइज़ किया था, उनके द्वारा किए गए मिसडीड्स को क्रिटिसाइज़ किया था और इन्होंने सबसे अच्छा काम ये किया था कि इन्होंने बाइबल को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया था और इसी वजह से इनको the morning star of reformation कहा जाता है, बिकॉज़ इनकी बदौलत लोग अब बाइबल को इंग्लिश में पढ़ सकते थे, ठीक है। Bible reach to masses also. Next है, तो याद रखिएगा जॉन वाइक्लिफ जो हैं, वाइक्लिफ, ओके, ये इनको कहा गया था the morning star of the reformation. Now next है इरास्मस, ठीक है। Erasmus attack the superstitions followed by the clergy in his book in praise of folly, ठीक है। ये ये किताब में इन्होंने क्लर्जी के जो मिसडीड्स थी, ठीक है, जो इनके द्वारा बताए गए सुपरस्टिशंस हैं लोगों को, उसको अटैक किया था, उसको क्रिटिसाइज़ किया था एंड ये फिफ्टी ज़ीरो नाइन में पब्लिश हुई थी। फिर नेक्स्ट जो राइटर हैं वो हैं जॉन हस। ये एक बोहेमियन है। He struggled for reforming the church, but he was condemned for his writing against the church and burned to death. तो जॉन हस जो हैं इनको जिंदा जला दिया गया था और इन ये भी इसी रिफॉर्मेशन के लिए काम कर रहे थे, बट his bad luck उनको बहुत बुरी तरह से, अ, मारा गया था। These early efforts to reform the church sowed the seed for the reformation of the sixteenth century. अब ये जो राइटिंग्स हैं ये कब हुई थी? रिफॉर्मेशन मूवमेंट के स्टार्ट होने से पहले। तो इन चीज़ों ने बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट किया था रिफॉर्मेशन जो मूवमेंट था सिक्सटीन सेंचुरी का उसको। अगला रीज़न क्या है? The emergence of nation states in Europe eroded the political influence enjoyed by the church during the Middle Ages. The Pope and the Emperor lost their influence and power. ठीक है, अब जो लोग हैं they begin to respect their king and the nation. अब लोगों में सेंस ऑफ इंक्वायरी जागी, तो अब उन लोगों ने क्या कहा, उनको नेशन स्टेट चाहिए यूरोप में, ठीक है। वो पादरियों का जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है वो नहीं चाहते थे, वो अपने राजा को रिस्पेक्ट करने लगे थे and they want their nation states, ठीक है। तो धीरे धीरे जो यूनिवर्सल चर्च है इसका कॉन्सेप्ट ख़त्म होने लगा एंड यूनिवर्सल चर्च से ये चीज़ किसमें ट्रांसफॉर्म हो गई, नेशनल चर्चेस में, ठीक है। So these were some reasons. अब हम पढ़ते हैं जो भी लीडर्स थे जिन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट काम किया है इस रिफॉर्मेशन मूवमेंट में, इनके द्वारा किए गए कामों को पढ़ते हैं, ठीक है। अब जैसे ये नाम है ये आपने कहीं ना कहीं सुने होंगे, लेकिन इनके बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं, ओके। नाउ सबसे पहले बात करते हैं मार्टिन लूथर की। तो ये, ये जो रिफॉर्मेशन स्टार्ट हुआ था जर्मनी में, ये मार्टिन लूथर ने ही स्टार्ट किया था, ठीक है। ये, अ, आइसलेबेन में पैदा हुए थे 10 नवंबर 1489 को, अ, 1483 को। इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो ये एक एजुकेटेड पर्सन थे, इन्होंने एरफोर्ट यूनिवर्सिटी से अपना एजुकेशन लिया था और ये बाद में 1508 में मॉन्क बन गए थे। फिर उस 1510 में वो रोम को विज़िट किया था इन्होंने, और जो रोमन क्लर्जी के द्वारा जो लोगों को गलत चीज़ें सिखाई गई हैं उसको देख के ये बहुत शौक हो गए थे, ठीक है। और फिर वीटनबर्ग यूनिवर्सिटी से इन्होंने थियोलॉजी में अपना डॉक्टरेट कंप्लीट किया था एंड उसी यूनिवर्सिटी में एज अ थियोलॉजी प्रोफेसर इन्होंने अपना जो करियर है वो स्टार्ट कर दिया था। सो लूथर जो हैं, Luther began a systematic campaign for the removal of the evils of the church. और उसके बाद जब वो प्रोफेसर, अ, थे यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के बाद, कुछ समय बाद उन्होंने एक सिस्टमेटिक कैंपेन चर्च की ईविल प्रैक्टिसेस के खिलाफ शुरू कर दिया। तो हमने थोड़ा मार्टिन लूथर के बारे में जान लिया है। अब हम पढ़ते हैं कि इस मूवमेंट में उन्होंने क्या-क्या चीज़ें करी थी। In 1517, Pope Leo X sent John Tetzel to Germany to sell indulgence for the purpose of raising money to renovate the Saint Peter Church at Rome. And indulgence, देखिए अब मैं आपको बताती हूँ।
सेंट पीटर चर्च एक था, उसका कंस्ट्रक्शन करवाने का काम चल रहा था, ठीक है, उसका कंस्ट्रक्शन कराना था। तो 1517 में जो वहाँ के पोप थे, पोप लियो टेन, उन्होंने जॉन टेट्जल को भेजा Germany to sell indulgence for the purpose of raising money, ठीक है। तो ये इंडल्जेंस का सेल करना क्या होता है, देखिए ये जो प्रैक्टिस है, ये जो भी सिनर हैं जिन्होंने भी पाप वगैरह किए हैं उनके लिए होती है। ऐसा कहा जाता है कि मतलब एक्चुअल क्या होता है सेल ऑफ इंडल्जेंस, जो एक्चुअल इंडल्जेंस है इसका मतलब क्या होता है, जो भी लोग हैं जिन्होंने कुछ पाप वगैरह किए हैं तो अगर वो अपना जो गलती है उसको कन्फेस कर लेते हैं, ठीक है, और उसका पश्चाताप कर लेते हैं, तो जो ऐसा कहा जाता है जो गॉड हैं, भगवान हैं, वो उनका जो पनिशमेंट है जो उनको मरने के बाद मिलना होगा वो थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है। मतलब वही चीज़ें हैं, पश्चाताप करके आपके पाप जो हैं थोड़े कम हो जाते हैं, ये होता है इंडल्जेंस का मतलब। अभी यहाँ के पोप्स ने क्या करा था स्टार्ट, इन्होंने लोगों से ये कहना शुरू करा था कि आप अपने जो इंडल्जेंस है उसको सेल करके, मतलब ये इंडल्जेंस को सेल करने के बदले पैसा मांग रहे थे। पश्चाताप वगैरह करना ज़रूरी नहीं है, ये बोलते थे कि अगर आप चर्च के कंस्ट्रक्शन के लिए उस कोई अपनी लैंड दे दो, ठीक है, थोड़ा पैसा दे दो, मतलब मंदिर को दान दे दो, मंदिर कह रही हूँ सॉरी, जो चर्च है उसको दान दे दो कुछ भी फाइनेंशियली, तो भी जो आपके पाप हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि जो आपका पश्चाताप है वो हो जाएगा। तो ये जो चीज़ थी इसको लूथर ने बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था, ठीक है। And Luther listed the abuse of indulgence in his 95 thesis and nailed it to the door of the church. तो उन्होंने ऐसी 95 अपनी थीसिस बनाई जिसमें उन्होंने इस इंडल्जेंस के सेल को अब क्रिटिसाइज़ किया और इस लिस्ट को इन्होंने क्या किया, चर्च के जो दरवाजे हैं वहाँ पे नेल कर दिया। तो इससे जो पोप लियो थे वो थोड़े अलार्म हो गए, थोड़े वार्न हो गए। तो पोप लियो टेन ने क्या किया, उन्होंने लूथर को जर्मनी से निकालने की घोषणा कर दी, ठीक है, 1521 में, ठीक है। एक्सकम्युनिकेट का मतलब होता है हुक्का पानी किसी का बंद कर देना। तो फिर लूथर ने क्या किया, उन्होंने ये जो ऑर्डर था जिस जो इन्होंने ग्रांट किया था उनको एक्सकम्युनिकेट करने के लिए, उन्होंने ये पब्लिकली पब्लिक में जला दिया था। फिर पोप ने चार्ल्स फाइव जो थे, जो एम्परर थे, उनसे अपील करी थी, ठीक है, to punish Luther for his writing against the church. But Luther जो है उनको जर्मन प्रिंसेस का सपोर्ट मिला था और पोप ने रोमन जो एम्परर है उनसे मदद मांगी थी। तो however he appeared before Emperor Charles five at the Diet of Worms in April 1521 and Luther was proclaimed guilty. But before his imprisonment उनके जो फ्रेंड्स थे उन्होंने उनको वहाँ से छुड़वा लिया था, ठीक है। And there he translated New Testament from original Greek into German language and he published his most popular book The Small Catechism, Catechism in 1529, ठीक है। तो इन्होंने उसके बाद यही सारी जो चीज़ें हुई थी इसके ख़िलाफ़ अपनी फिर से एक किताब निकाली the small catechism इन 1529 और उसके बाद आ, उन्होंने अकेले जो है अपनी लाइफ आगे की गुजारी एंड बाद में उनकी 1546 में डेथ हो गई थी। When the rural people of Germany joined the religious protest, अब क्या था, जो गांव के लोग हैं, जो भी रूरल इलाके के लोग हैं, उन्होंने भी इस प्रोटेस्ट को ज्वाइन कर लिया था। तो जब इन्होंने इसको ज्वाइन किया था तो इस वॉर को नाम दे दिया गया था पीजेंट्स वॉर ऑफ 1524 टू 1525। और जो रिवोल्ट है पीजेंट का उसे सप्रेस भी किया जाए किया गया था। बहुत सारे किसानों को मारा गया था। In the Diet of Spires, which met in 1526, the religious question was raised against the again by the German princes. ठीक है, तो जब इतना बड़ा मासाकेयर हुआ था तो फिर से जो रिलीजियस क्वेश्चन है वो जर्मन प्रिंसेस के सामने रेज किए गए थे। सो डाइट ऑफ स्फीयर में जर्मन प्रिंसेस ने फिर ये रिलीजियस क्वेश्चन उठाया तो डाइट ने उनको ये परमिशन दे दी कि वो अपना रिलीजन अपने अनुसार चूज़ कर सकते हैं। बट इस चीज़ को जो एम्परर चार्ल्स फाइव थे इन्होंने नहीं माना, ही रिवोक्ड अबाउट इट। देयरफॉर तो जो जर्मन प्रिंसेस थे उन्होंने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो तब जो जर्मन प्रिंसेस है उनको प्रोटेस्टेंट कहा गया, ठीक है। चार्ल्स फाइव जो हैं ये रोमन एम्परर थे। It was only in the Peace of Augsburg in 1555 formal approval was given by the emperor to the princes either to remain Catholic or Lutheran. तो चार्ल्स फाइव ने पहले तो ये चीज़ नहीं मांगी मानी थी, लेकिन बाद में for the peace of Augsburg उन्होंने ये अप्रूवल दे दिया था जो अदर प्रिंसेस थे उनको, टू द प्रिंसेस, कि उनको दो ऑप्शन दे दिए थे उन्होंने, या तो आप कैथोलिक रहो या लूथरन रहो, ठीक है। It gave recognition only to Lutheran sect and not to Zwinglianism और काल्विनिज्म। ये ज्विंगलियानिज्म क्या है अभी आप देखोगे। तो उलरिच ज्विंगली के बारे में पढ़ते हैं पहले।
तो इन्होंने रिफॉर्मेशन लाया था स्विट्ज़रलैंड में, ठीक है। ये मार्टिन लूथर के ही एक कंटेम्प्रेरी थे और ये बहुत ही इनके बारे में जानते हैं थोड़ा। ये रिच फैमिली से थे स्विट्ज़रलैंड की और ये बाद में प्राइस बन गए थे in the Zurich canton in 1502, ठीक है। और इन्होंने ये जो सेल ऑफ इंडल्जेंस था जिसका बहुत ज़्यादा विरोध किया था मार्टिन लूथर ने, उल्रिच ज्विंगली ने भी इसका बहुत ज़्यादा अपोज किया था। He spoke openly that the clergy should strict follow, strictly follow the principle of the Bible. तो ये खुद एक, अ, प्राइस थे और इन्होंने ओपनली ये कहा था जो कलर्जीज हैं जो अब लग्जूरियस लाइफ जी रहे हैं और, अ, जो राज्य की पॉलिटिकल अफेयर्स हैं उसमें इंडल्ज हो रहे हैं, तो उनको स्ट्रिक्टली जो प्रिंसिपल्स हैं बाइबल के उनको फॉलो करना चाहिए। Samson was sent to Zurich by the Pope to sell the indulgence. Samson को भेजा गया था ज्यूरिच के पास इंडल्जेंस को सेल करने के लिए एंड इसको ज्विंगली ने अपोज कर दिया था। Thereafter his preaching was directed against the leadership of the Pope and the excessive veneration of the saint, celibacy of the priesthood and fasting. और इसके बाद इन्होंने क्या किया, जब सेल ऑफ इंडल्जेंस का ऑफर दिया गया ज्यूरिच को, उसके बाद इनका जो प्रोटेस्ट था वो और ज़्यादा हाई लेवल पे, अ, चले गया। अब ये जो पोप है उनकी लीडरशिप के अगेंस्ट भी हो गए, ठीक है। ये जो एक्सेसिव, अ, सुपरस्टिशन होते हैं इन लोगों के द्वारा बताए हुए, इन सब, अ, सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य, ठीक है, व्रत वगैरह, पा-, फास्टिंग, इन सब के ये खिलाफ हो गए। तो his stand against the celibacy was oppose by the bishop of Constance. तो बिशप जो थे कॉन्स्टेंस के, उन्होंने उनका जो, अ, कि वो सेलिबेसी के अगे-, अ, जो सेलिबेसी के भी अगेंस्ट है उसका अपोज किया था। तो द सिटी काउंसिल जो है लेकिन उसने ज्विंगली के फेवर में वोट किया था और बिशप के अगेंस्ट में वोट किया था। तो उसके बाद जो ज्यूरिच हैं, he adopted the reformation. In 1523 Pope जो थे ही sent excommunicating to Zwingli also. जैसे मार्टिन लूथर को, अ, भेजा गया था कि उनको निकाल दिया गया था राज्य से और उनका सब हुक्का पानी बंद कर दिया था, तो यही काम ज्विंगली के साथ भी हुआ था। But the Zurich canton announced its separation from the church. लेकिन जो ज्यूरिच कैंटन है, जो जिनके जहाँ के जो ज्विंगली जो हैं वो प्राइस थे, उसने ही, अ, उसने अपने आप को चर्च से सेपरेट घोषित खुद ही कर दिया, ठीक है। एंड अदर जो, अ, फाइव कैंटन्स थे They declared a war against Zurich in which Zwingli was killed. ठीक है, लेकिन जो अदर कैंटन्स थे उनको ये चीज़ पसंद नहीं आई और उन्होंने ज्यूरिच के खिलाफ वॉर कर दी और ज्विंगली इसमें मारे गए। Finally an agreement was reached between the cantons by which each canton was given freedom to choose their religious sect. अब बात करते हैं जॉन कैल्विन की। तो ये एक फ्रेंच प्रोटेस्ट रिफॉर्मर थे और ये फ्रांस में ही पैदा हुए थे। इन्होंने ह्यूमैनिटीज़ और लॉ की पढ़ाई करी थी from the University of Paris. He obtained in, uh, 1532 Doctor of Law and his first published work was commentary on Roman philosopher, ठीक है, सेनेका डी क्लेमेंशिया। एंड 1536 में ये जेनेवा में सेटल हो गए थे। तो इनकी जो मेन टीचिंग थी वो थी कि जो बाइबल है it is alone is the final authority for matters of faith and the salvation, and that salvation is is attained purely through grace. तो ये बाइबल के लिए बोला करते थे कि ये एक फाइनल अथॉरिटी है, केवल एक यही है, uh, for the matters of faith, ठीक है। और जो साल्वेशन है, मोक्ष है, ये ग्रेस से ही प्राप्त हो सकता है। तो ये इनकी टीचिंग्स थी। He subscribed to the doctrine of the absolute foreknowledge and the determining power of God. Calvin जो हैं, इन्होंने अपनी रिलीजियस डॉक्ट्रिन की जो किताब है उसको भी पब्लिश किया था, जो भी इनके थॉट्स थे, एंड इसका नाम था the Institute of Christian Religion. तो ये किताब कैल्विन ने पब्लिश करी थी। His religious sect was own as Calvinism. अब इनके जो रिलीजियस सेक्ट्स थे जिनको लोगों ने ओन करा था, जो जिन लो, जो लोग इनके रिलीजियस सेक्ट्स को फॉलो करते थे, उस, अ, रिलीजियस सेक्ट को बोला गया है कैल्विनिज्म, ठीक है। जो ज्विंगली के सेक्ट्स को फॉलो करते थे उसको क्या बोला गया था? जिंगलिनियाज्म, ज्विंगलियानिज्म, ठीक है, ज्विंगलियानिज्म कहा जाता था जिंग-, ज्विंगली के रिलीजियस सेक्ट को फॉलो करने वाले लोग, अ, करने को, और कैल्विनिज्म कहा जाता था इनके द्वारा लिखे गए जो रिलीजियस सेक्ट है उसको फॉलो जो करते थे, ठीक है। ऐसे ही लू-, लूथर के जो रिलीजियस सेक्ट थे उनको फॉलो जो करते थे उनको क्या बोला जाता था? लूथरन, ओके। एंड जो पुराने क्रिश्चियन जो सेक्ट है उन्हीं को फॉलो करते थे वो होता था कैथोलिक। तो जो राजा थे हमने अभी देखा था कि उन्होंने जो ऑगस्टबर्ग में पीस स्थापित करने के लिए प्रिंसेस को दो ऑप्शन दिए थे, या तो वो कैथोलिक रिलीजन को माने या लूथरन रिलीजन को माने। ज्विंग्लियनिज्म और कैल्विनिज्म की बात उन्होंने नहीं करी थी। तो हमने ज्विंग्लियनिज्म के बारे में यहाँ पे पढ़ लिया है और अब हमने कैल्विनिज्म के बारे में भी पढ़ लिया है। तो बाद में ये जो जेनेवा की चर्च है वहाँ के हेड बन गए थे। इन्होंने बहुत सारे स्कूल्स खुलवाए थे for the spread of education and he was also the founder of the University of Geneva. तो जेनेवा की यूनिवर्सिटी के फाउंडर कौन थे? John Calvin. And Calvinism had spread to many parts of Europe. और कैल्विनिज्म जो है वो यूरोप के बहुत सारे पार्ट में स्प्रेड हो गया था। अब बात करते हैं about the reformation in England, ठीक है। तो किंग हेनरी एट जो थे इंग्लैंड के, इनिशियली उन्होंने मार्टिन लूथर को सपोर्ट, सपोर्ट नहीं किया था। ही अपोज्ड मार्टिन लूथर और पोप को इन्होंने सपोर्ट किया था। And he was called the defender of faith और इसलिए इनको डिफेंडर ऑफ फेथ कहा जाता है। लेकिन बाद में जब ये अपनी वाइफ से डाइवोर्स चाहते थे किंग हेनरी, तो इसका परमिशन नहीं दिया था पोप ने इन्हें। तो उसके बाद इनके रिलेशनशिप पोप के साथ ख़राब हो गए थे और उसके बाद he asked the parliament to pass an act of supremacy in 1534 by which the king was made the head of the church. और इस एक्ट के पास होने के बाद चर्च का हेड जो अभी तक पोप बने रहते थे वो कौन हो जाएंगे? किंग हो जाएंगे। The new church independent of the authority of the pope was called Anglican church. और जो नई चर्च का स्था-, जो नई चर्च स्थापित हुई थी उसमें पोप का जो दखल अंदाजी है वो नहीं होगा, वो इंडिपेंडेंट थी पोप की अथॉरिटी से और ऐसी चर्चेस को एंग्लिकन चर्च कहा जाता है, ठीक है। Henry eight did not introduce any changes in the Catholic doctrines. तो ये जो कैथोलिक डॉक्ट्रिन्स अभी तक चली आ रही थी उसमें इन्होंने कोई चेंज नहीं लाया था। But the Anglican church became really Protestant in the reign of Edward six. लेकिन उसके बाद जो राजा आए एडवर्ड सिक्स जब आए तो उस वक्त जो एंग्लिकन चर्च थे वो एक तरीके से प्रोटेस्टेंट ही बन गए थे, ठीक है। जो सर्विस बुक थी अभी तक की उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया गया था। अब बात करते हैं काउंटर रिफॉर्मेशन की, ठीक है। The success of reformation movement created a great awe and fear in the Roman Catholic Church. Before the thing went out of control, it took drastic measures. तो देखिए कुछ, अ, लोग ऐसे भी थे जो, अ, जो भी प्रेस्टीज और, और रिस्पेक्ट कैथोलिक चर्च की खो गई है उसको वापस लाना चाहते थे, ठीक है, और इसी, अ, रिफॉर्मेशन लाना चाहते थे। तो इसी चीज़ को कहा गया है काउंटर रिफॉर्मेशन। इग्नेशियस लोयाला की बात करते हैं यहाँ पे, ये एक स्प-, स्पेनिश सोल्जर थे।
And he decided to contribute his mite to the cause of the Roman Catholic Church. ठीक है, तो इनका मकसद क्या था, इन्होंने एक सोसाइटी ऑफ जीसस जो है उसको फाउंड किया था 1534 में, एंड इनका मकसद था कि जो कैथोलिक चर्च की रिस्पेक्ट है, ग्लोरी है, प्रेस्टीज है, उसको फिर से रिफॉर्म और रिस्टोर कर दिया जाए। ठीक है, और इस सोसाइटी के मेंबर्स को जीस्यूट कहा जाता था, Jesuits, and they worked hard to earn good name again for the Catholic Church. जो भी नाम डूब चुका था कैथोलिक चर्च का कुछ ख़राब पादरियों की वजह से, उस चीज़ को फिर उसके खिलाफ रिफॉर्मेशन हुआ था, प्रोटेस्ट हुआ था, और उसके बाद उस चीज़ को फिर से सही करने के लिए काउंटर रिफॉर्मेशन हुआ था। ठीक है, तो इन्होंने इसके लिए बहुत सारे स्कूल और कॉलेजेस खुलवाए थे and they achieved a remarkable success in their missionary activities and they remain faithful to the Pope and the Catholic religion. The Council of Trent जो है ये इंट्रोड्यूस करवा, इसने इंट्रोड्यूस किया था several reform in the Catholic Church. ठीक है, ये जो काउंसिल ऑफ ट्रेंट है इसने तो the most glaring abuses of the clergy was removed, celibacy was strictly enforced for them and the sale of offices was stop. जो सेल ऑफ इंडल्जेंस है वो अब ख़त्म हो चुकी थी। And it also stress that clergy adhere more strictly to their duties. जो अपनी ड्यूटीज़ नहीं निभा रहे थे क्लर्जी, उनको स्ट्रिक्टली कहा गया था कि उनको अपनी ड्यूटीज़ जो हैं वो स्ट्रिक्टली निभानी पड़ेंगी। ठीक है, and the Pope was recognised as the supreme authority in the matter of religion. अब और पोप जो है उनको रिलीजन के मैटर्स में सुप्रीम अथॉरिटी बना दिया गया था, ना कि पॉलिटिकल अफेयर में। An index consisting of the list of dangerous and heretical books was issued by the church. The Catholics were prohibited from reading these books. और एक ऐसी लिस्ट जो है किताबों की जो कि डेंजरस है रिलीजन के लिए, कैथोलिक्स के लिए, उसको, अ, तैयार किया गया था और लोगों से अपील की गई थी कि वो इन किताबों को ना पढ़ें। Similarly the medieval practice of ecclesiastical courts, court of inquisition was revived. Torture was used to extract confession. Severe punishment such as burning to death were employed against the enemies of church. तो ये जो सीवियर पनिशमेंट अभी तक दी जाती थी, हमने देखा था जॉन हस को जिंदा जला दिया गया था, तो इन सारी प्रैक्टिसेस को ख़त्म कर दिया गया था। तो काउंटर रिफॉर्मेशन का जो सक्सेस है, it can be understood from the fact that the rapid spread of Protestantism was halted. और अब जो प्रोटेस्टेंटिज्म हो रहा था वो ख़त्म हो चुका था। ठीक है, जितने भी अदर प्लेसेस थे जैसे southern Germany, France, Poland, Swiss cantons, Savoy, ये सारी जगह फिर से जो कैथोलिक फेथ है वो इस्टेब्लिश हो चुका था। ठीक है, और इटली और स्पेन से जितने भी थोड़े बहुत प्रोटेस्टेंटिज्म बचा था वो भी ख़त्म हो चुका था। The Roman Catholic Church is still one of the greatest religious organization in the world. Important history, ठीक है। तो अभी भी जो कैथोलिक चर्च है it is still one of the greatest religious organization in the world. तो काउंटर रिफॉर्मेशन जो है ये अपने मकसद में सक्सेसफुल हो गया था। नाउ यहाँ पे दिए हैं इफ़ेक्ट्स ऑफ रिफॉर्मेशन। तो रिफॉर्मेशन के क्या-क्या इफ़ेक्ट आए थे। अब ये काउंटर रिफॉर्मेशन का इफ़ेक्ट्स की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम रिफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं। तो रिफॉर्मेशन जब आया था तो क्रिश्चियनिटी दो मेजर, क्रिश्चियनिटी दो मेजर पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी, कैथोलिक्स और प्रोटेस्टेंट में, ठीक है। और पीपल जो हैं they were encourage to read the Bible, लोगों को बाइबल पढ़ने के लिए इनकरेज किया गया था और अपना जो इंटेलेक्चुअल है उसको खुद यूज़ करने के लिए कहा गया था, ठीक है। They were free, they were free for the they were free to think about it, okay, जो भी चीज़ें बाइबल में लिखी थी। एंड इसने क्या किया था चीज़, इसने जो डेवलपमेंट है आर्ट, लिटरेचर और साइंस में, उसमें लोगों को काफ़ी ज़्यादा इनकरेज किया था, ठीक है। डेमोक्रेटिक चर्च सिस्टम जो है it paved the way for the growth of democracy and nationalism. हमने देखा था नेशनल चर्च जो है उसका इस्टेब्लिशमेंट हो चुका था, पहले यूनिवर्सल चेन से नेशनल चर्च में ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था। तो इसने जो है डेमोक्रेसी और नेशनलिज्म, अ, जो है इसको बढ़ाया था। The place of pope was taken by the nationalistic churches. There was rapid progress of the Protestant religion and the Counter Reformation ultimately resulted in the purification of the church. तो पहले प्रोटेस्टेंट ने जो रिफॉर्मेशन मूवमेंट लाया था और उसके बाद जो काउंटर रिफॉर्मेशन आया था, इसकी वजह से अल्टीमेटली जो चर्च है उसका प्योरिफिकेशन हो गया था। सारी जो अच्छी चीज़ें हैं वो इन्वॉल्व हो गई थी इस, अ, कैथोलिक रिलीजन में, okay. Uh, both Catholic and Protestant began to adopt high moral standard after the Reformation, ठीक है। ये सुपरस्टिशियस नहीं थे, ये मॉडर्न सोच में भी आधारित थे। The Catholic purified their church establishment and this is turn improve the values of the society, okay. So ये आपका चैप्टर अब ख़त्म हो चुका है रिफॉर्मेशन और काउंटर रिफॉर्मेशन का। आई होप ये चैप्टर आपको आराम से समझ आ गया हो। Thank you for watching this lesson and please hit the like button, share the course with your friend and subscribe to the channel.